नमस्कार दोस्तों, मैं dr.bhawani shankar अपने YouTube channel में आपका स्वागत करता हूं। आज इस एपिसोड में मैं चर्चा करने जा रहा हूं fungal infection का। महिला एवं पुरुष दोनों के शरीर के अलग अलग अंगों में कभी न कभी fungal infection होता ही है और फंगस से उनको काफ़ी परेशानी होती है। तो ऐसे fungal infection का मैं आज जिक्र कर रहा हूँ और उनके लक्षण क्या हैं, उनकी पहचान क्या है और कौन से फंगस किस ऑर्गन में डेवलप होते हैं और किस फंगस की कौन सी होम्योपैथिक दवाइयाँ हैं और कैसे उन दवाइयों का लाभ आप लेंगे, कौन सी पोटेंसी यूज़ करनी है, कौन सी दवा इस्तेमाल करनी है, इन सारी बातों पे मैं आज चर्चा करने जा रहा हूँ। तो आइए दोस्तों, आज हम चर्चा करते हैं fungal infection पे। पहला जो फंगस पे मैं चर्चा करूँगा उसका नाम है कैंडिडा। कैंडिडा होता कहाँ है? कैंडिडा अक्सर महिलाओं के वेजाइना में और पुरुषों के पेनिस के पास होता है और वहाँ के स्किन को अपने संक्रमण में ले लेता है, जिससे काफ़ी तकलीफ होती है। महिलाओं में होने वाले कैंडिडा इन्फेक्शन को वाल्वोवेजाइनल कैंडिडिआसिस के नाम से जानते हैं। वाल्वोवेजाइनल कैंडिडिआसिस महिलाओं के वेजाइना में होता है और इससे क्या होता है वहाँ पे, इससे क्या होता है कि वहाँ पे रेडनेस हो जाता है, वहाँ पे इचिंग हो जाता है, वहाँ पे चिपचिपा डिस्चार्ज आने लगता है और एक्यूट इचिंग से महिलाएं परेशान हो जाती हैं। ये महिलाओं की एक जटिल समस्या है जिसमें इस वेजाइनल इच के लिए, इस वेजाइनल इन्फेक्शन के लिए जो फंगस जिम्मेवार है वो कैंडिडा है। तो आइए देखते हैं कि वल्वो वेजाइनल कैंडिडिआसिस की दवा क्या है। इसकी इम्पोर्टेंट दवा है कैंडिडा 200। कैंडिडा 200 को कैसे लेंगे? कैंडिडा 200 को लेना है सुबह शाम 3 से 4 बूंद की मात्रा। और दूसरी दवा है हेलोनियस 200। इसको कैसे लेना है दोस्तों? वैसी महिलाएं लेंगी जिनको वल्वो वेजाइनल कैंडिडिआसिस है, यानी उनके वेजाइनल पार्ट में कैंडिडा का इन्फेक्शन है। तो कैंडिडा को ठीक करने के लिए वो एक कैंडिडा ले रही हैं, कैंडिडा के नाम से ही आता है कैंडिडा 200, और दूसरा आता है हेलोनियस 200। कैंडिडा 200 और हेलोनियस 200 को लेंगे 3 से 4 बूंद की मात्रा सुबह शाम थोड़े से पानी में। और उसके साथ लेंगी R82। R82 भी एक एंटी fungal ड्रग है जो जर्मन रिक्वेक जर्मन का बना हुआ है, मेड इन जर्मन। इसको भी लेंगे 15 बूंद की मात्रा 3 बार थोड़े से पानी में। R82, Candida 200, Helonias 200, ये ओरल मेडिसिन हो गए। इनको खाना है जब महिला को कैंडिडा का इन्फेक्शन वेजाइनल एरिया में हो गया है, यानी वल्वो वेजाइनल कैंडिडिआसिस हो गया है और उनके वेजाइनल एरिया में वेजाइनल इच है, रेडनेस ऑफ वेजाइना है, वेजाइनल डिस्चार्ज है और वेजाइनल इरिटेशन है।
साथ साथ वेजाइनल पेन है या उनको इन सारे कारणों से बुखार भी आ रहा हो, तो ये दवाएं वो सेवन करेंगे, उनको फ़ायदा होगा। यदि वो यूटीआई की सफ़र रही हैं, उनको इकोलाई रहा है रेगुलर, तो एक R87 भी आता है जर्मन का, R87 भी ले लेंगे, 15 बूंद की मात्रा 3 बार अगर उनको यूटीआई रहा हो तो। इन सारी दवाओं को लेने से कैंडिडा का इन्फेक्शन से महिलाओं को निजात मिल जाएगा और वो ठीक हो जाएंगी। अक्सर देखा जाता है कि ये महिलाओं में ज़्यादा होता है, पुरुषों में जो एरिया है पेनिस का एरिया वहाँ होता है शुगर के कारण, या फिर उनको भी किसी तरह के पैथोलॉजिकल इन्फेक्शन हुए हों, यूटीआई हुए हों, तो उनको भी डेवलप हो जाता है। उनको भी इन्हीं सारी दवाओं को लेना है, हेलोनियस नहीं लेंगे, वो लेंगे कैंडिडा दोषा, R82, और अगर उनको यूटीआई रहा तो R87, और कैलेंडुला क्यू के मदर टिंचर को पानी में डाइल्यूट कर वहाँ पे आप एक्सटर्नल यूज कर सकते हैं, उसको वॉश कर सकते हैं, तो आपको कैंडिडा के इन्फेक्शन से मुक्ति मिल जाएगी। अब दूसरा मैं चर्चा करूंगा बाल के जड़ों में जो फंगस डेवलप होता है उसको कहते हैं क्या? उसको कहते हैं टीनिया कैपिटिस। टीनिया कैपिटिस क्या है? एक तरह का फंगस है जो हेयर रूट में डेवलप होता है और हेयर रूट को डैमेज कर देता है, वहाँ पर ब्लड सर्कुलेशन को ख़त्म कर देता है और आपके स्कैल्प में इचिंग होता है, आप खुजलाते रहते हैं और आपके हेयर फॉल हो जाते हैं। वैसे केस में आप क्या लेंगे? वैसे केस में आप लेंगे टिलूरियम 200 की मात्रा सुबह शाम 3 से 4 बूंद, और सैलिशिया 1 mg की मात्रा सप्ताह में 2 दिन। सैलिशिया 1 mg सप्ताह में 2 दिन लेंगे और टिलूरियम 200 लेंगे सुबह शाम थोड़े से पानी में, और साथ में लेंगे एडल 73। एडल 73 भी हेयर रूट्स को क्लीन करेगा और वहाँ जो फंगस है उसको ठीक करेगा टीनिया कैपिटिस को। तो टीनिया कैपिटिस यानी हेयर रूट के इन्फेक्शन को दूर करने के लिए 3 दवाओं का आप इस्तेमाल करें। टिलूरियम 200 सुबह शाम 3 to 4 drops with water, silicea 1 mg की मात्रा, सैलिशिया 1 mg की मात्रा सप्ताह में 2 दिन, सोमवार लीजिए शुक्रवार लीजिए 3 से 4 बूंद थोड़े से पानी में। और एडल 73 को रेगुलर लीजिए 15 बूंद की मात्रा 3 बार थोड़े से पानी में। और एक एक्सटर्नल एप्लीकेशन के लिए मैं बता रहा हूँ कोचलारिया क्यू। कोचलारिया मदर टिंचर है। कोचलारिया मदर टिंचर को कैसे क्या करना है, कोचलारिया मदर टिंचर को आप कोकोनट ऑयल में मिलाकर भी तेल की तरह लगा सकते हैं, और ऐसे एक्सटर्नल एप्लीकेशन में लेना चाहे तो सीधे भी कोचलारिया क्यू को हेयर रूट्स में मसाज कर सकते हैं। और ये थोड़ा जहरीला है तो हाथ धोकर ही खाना खाएं, हैंड वाश करके ही इसका इस्तेमाल के बाद ज़रूर हैंड वाश करें। और बचे हुए एरिया में जहाँ पर उम्मीद है कि लगा हुआ है जहरीला दवा तो उसको पोंछ लें। ये मैंने हेयर रूट्स को क्लियर करने के लिए, हेयर रूट्स के फंगस को ठीक करने के लिए 4 दवाएं आपको बताई हैं। टिलूरियम 200 सुबह शाम, सैलिशिया 1 ml सप्ताह में 2 दिन और एडल 73 15 बूंद की मात्रा 3 बार। और एक्सटर्नल एप्लीकेशन के लिए जो दवाई मैंने बताई है उसका इस्तेमाल करेंगे। कोचलारिया की उसका नाम है, किसी अच्छी कंपनी का। पूरे हेयर रूट्स में उसको मलिए सप्ताह में कम से कम 2-3 दिन। और हेयर रूट में उसको सीधे आप अप्लाई नहीं करना चाहते हैं तो कोकोनट ऑयल में मिलाकर तेल की तरह लगाइए और हमेशा हाथ धोकर खाना खाइए। और बचे हुए एरिया में जहाँ पे उसका अंश आ गया उसको गीले कपड़े से पोंछ कर ही सोया कीजिए। सुबह पानी से या शैम्पू से उसको वॉश कर सकते हैं। ये हो गया हेयर रूट्स के fungal infection को ठीक करने की दवा। अब मैं चर्चा करूंगा कि नाखून हाथ के और पैर के नाखून में कौन कौन से इन्फेक्शन होते हैं। नेल्स में, आपके नेल्स में कौन कौन से fungal infection होते हैं, क्या उनका नाम है और कौन सी उनकी दवाएं हैं। एक फंगस है जिसका नाम है टीनिया यूनगियम। टीनिया यूनगियम का नेचर क्या है? टीनिया यूनगियम का नेचर है कि आपके ब्लड सर्कुलेशन पुअर होने से या कोई ऐसा रोग प्रतिरोधक क्षमता हाश हुआ आपका किसी दवा से, या हार्मोनल मेडिसिन आपको चला हो, कैंसर की दवाई चली हुई हो, या और किसी तरह का ब्लड सर्कुलेशन पुअर हुआ हो शरीर के किसी हिस्से में किसी समय, तो इस तरह का डेवलपमेंट देखने को मिलता है। इस टीनिया यूनगियम का लक्षण क्या है? इससे नाखून आपके हाथ पैर के पीले हो जाते हैं और फटने लगते हैं। जब तब नाखून आपके फट जाएंगे और पीले हो जाएंगे, लगेगा जैसे उसमें किसी ने रंग घस दिया हो, अपने रंग को छोड़ देते हैं, एकदम पीला हो जाता है नाखून। वैसे केस में आप क्या करेंगे? वैसे केस में आप पेट्रोलियम 1M और सैलिशिया 1M alternate लेंगे। एक दिन पेट्रोलियम, एक दिन सैलिशिया। 1M की मात्रा 1000 का पावर है, 3 से 4 बूंद थोड़े से पानी में लेंगे। आज आपने पेट्रोलियम लिया है तो अगले दिन सैलिशिया लेंगे। इस तरह से अल्टरनेट लेंगे इसको। और इसमें भी आप R82 जोड़ सकते हैं। R82 का मात्रा वही रहेगा, 15 बूंद की मात्रा 3 बार थोड़े से पानी में। इस तरह से देखेंगे कि इन 3 दवाओं को लेने से आपका नेल फंगस या उसको नेल एक्जिमा भी कहते हैं और नाखून का पीला पड़ना भी कहते हैं, इन सारी समस्याओं में ठीक हो जाएंगी। और वहाँ पर जो आपका टीनिया यूनिगियम आया है वो टीनिया यूनिगियम धीरे धीरे आपके नाखून को छोड़ देगा और जो नए नाखून आएंगे अंदर से वो तरोताज़ा और सफ़ेद आएंगे। जो नाखून का कलर है नेचुरल कलर उनका रहेगा। इस तरह से आप देखेंगे कि आपके नाखून स्वस्थ हो गए। एक और फंगस होता है जो नाखून को काला कर देता है और जिसके कारण नाखून काले होकर झड़ने लगते हैं और कभी कभी देखने को मिलता है कि धीरे धीरे नाखून उंगलियों से गायब हो गए। इसको कहते हैं म्यूकोर्मिकोसिस। म्यूकोर्मिकोसिस जो फंगस है ये काले कलर का होता है और इसका नेचर होता है कि नाखून को ऐसा डैमेज करता है कि आपके उंगलियों से नाखून गायब होने लगते हैं और ये ब्लड में पहुंच जाता है और आपके 20 के 20 नाखून डैमेज हो जाते हैं और काले हो जाते हैं, काले होकर झड़ जाते हैं। इस म्यूकोर्मिकोसिस को ठीक करने के लिए आप कौन सी दवा यूज करेंगे? उसके लिए दवा है ब्लैक फंगस के लिए ग्रेफाइटिस 1M, graphites 1M और पेट्रोलियम 1M। Graphites 1M और पेट्रोलियम 1 ml सप्ताह में एक एक दिन दीजिए और साथ में दीजिए एडल 73 15 बूंद की मात्रा 3 बार। और साथ में उस पर लगवाइए कैलेंडुला क्यू और इचिनेशिया क्यू का लोशन। कैलेंडुला इचिनेशिया क्यू को मिलाकर रख लीजिए और उसका लोशन वहाँ पर लगवाइए, तो आप देखेंगे कि ये काला फंगस नाखून से चला गया और आपके नाखून ठीक हो गए। और इन दवाओं को किसी अच्छे चिकित्सक के देखरेख में इस्तेमाल करें, ये मेरा रिक्वेस्ट अनुरोध है। जय हिंद दोस्तों।